Friends, welcome to our YouTube channel Let's Learn From Home. This is Dhiranjan Tiwari. So friends, हम बात कर रहे थे UGC NET public administration की और इसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे थे। पिछले वीडियो में हमने 2012 का जो पेपर था उसका हाफ पार्ट कवर कर लिया था, हाफ आज कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अगर कुछ सजेशंस, कुछ सुझाव या कुछ चाहिए तो आप प्लीज़ हमें बता सकते हैं। तो अभी मैं क्वेश्चंस आपको दिखा रहा हूँ, इसको आप पॉज करके देखिए, सॉल्व कीजिए। लास्ट में मैं इसको एक्सप्लेन भी कर दूंगा। ओके, तो फ्रेंड्स 28 क्वेश्चन तक हमने कर लिया था, आज हम बात करेंगे 29 टू 50 तक। तो फ्रेंड्स 29 क्वेश्चन है, आपको एक असर्शन दिया हुआ है, दूसरा रीजन है, आपको बताना है कि क्या, देख लीजिए उसमें जो लिखा है कि ए और आर दोनों सही हैं, ये सब। तो 29 असर्शन कहता है, अभिकथन है, प्रशासन में पारदर्शिता सुशासन की एक प्रमुख विशेषता है। रीजन ये कहता है आरटीआई अधिनियम 2005 ने सुशासन को सुनिश्चित करने में योगदान दिया है। अब आपको बताना है कि ए आ ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है या नहीं। बी, ए और आर दोनों सही है पर व्याख्या नहीं करता। सी, ए सही है पर आर गलत है। डी, ए गलत है और आर सही है। उसके बाद थर्टी, थर्टी भी है, पंचायती राज संस्थान असर्शन कहता है या अभिकथन है, पंचायती राज संस्थान सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो है अधिनियम के बाद भी प्रभावी नहीं, नहीं हो सकी है। मतलब वो कह रहे हैं कि संविधान संशोधन होने के बाद भी ठीक से प्रभावी नहीं हो पाया है। उसका तर्क दिया जा रहा है राज्य सरकारों ने पंचायती राज संस्थान को पर्याप्त शक्तियां, वित्त तथा कार्मिक प्रदान नहीं किए हैं। अब आपको बताना है कि इनमें से क्या है। उसके बाद नेक्स्ट है 31, भारतीय संघ में नए राज्य राज्यों के निर्माण संबंधित क्या प्रावधान है। अब आपको बताना है इनमें से क्या क्या प्रावधान है। ए, ऐसी किसी विद्यमान राज्य के क्षेत्र को अलग करके कर सकते हैं, मतलब कि जो राज्य फिलहाल प्रेजेंट में है उनको अलग करके एक नया राज्य बनाया जा सकता है। और दूसरा, दो या दो से अधिक राज्यों या उसको भाव भागों को मिला के, दो राज्य हैं उनको मिला के एक बना दो या उनको कुछ पार्ट को अलग अलग करके मिला दिया जाए। नए राज्य का गठन साधारण विधेयक द्वारा किया जा सकता है। संसद राज्यों की सहमति के बिना उनके सीमा क्षेत्र में परिवर्तन नहीं कर सकती है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है, कोट ए बी सी डी। उसके बाद 32 है फ्रेंड्स, लोक प्रशासन के उद्भव के विकास क्रम को व्यवस्थित करें। लोक प्रशासन का जो विकास हुआ है उसका क्रम बताना है आपको। ए, अभि अभिप्रेरणा स्वार्थदायी सिद्धांत, पारिस्थितिकीय सिद्धांत या उपागम। उसके बाद है आवश्यकताओं की क्रमिकता का सिद्धांत और वैज्ञानिक प्रबंध उपागम। तो आपको बताना है कि इसका सीक्वेंस बताना है ए बी सी डी में। 33 है, निम्नलिखित को उसके कलाक्रमण कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है कि पहले कौन सा था, बाद में कौन सा आया। ये सबसे पहले paper for the science of administration, the principle of scientific management, public administration in time of turbulence, motivation and पर्सनैलिटी। अब आपको बताना है कौन सा पहले था कौन सा बाद में। उसके बाद thirty four friend, thirty four गलती से मेरे, मैंने पेन से वो कर दिया था, तो ये तो आपको समझ में आ जाएगा कि सबसे पहले आत्मसिद्धि का सिद्धांत आवश्यकता होती है, उसके बाद सम्मान, सम्मान की आवश्यकता होती है, तो थर्टी फोर आप हटा दीजिए। नेक्स्ट आते हैं thirty five. Thirty five friends, thirty five है एल्टन मेयो द्वारा दिए गए प्रयोगों को कालानुक्रम में व्यवस्थित करें और नीचे दिए गए तर्क से उत्तर ढूंढें। देखिए इसमें एल्टन मायो ने जो जो अपने प्रयोग किए थे, चाहे वो हैथरन प्रयोग, प्रयोग रहे हों, चाहे वो आ, बैंक वायरिंग एक्सपीरियंस रहा हो, चाहे वो मास इंटरव्यूइंग प्रोग्राम रहा हो, आपको बताना है कि सीक्वेंस क्या क्या था उसका, तो आप इन सीक्वेंस को देख लीजिएगा। उसके बाद थर्टी सिक्स है बैंक अनुसंधान, सॉरी वैज्ञानिक अनुसंधान का उचित क्रम क्या है, सही उत्तर का चयन कीजिए। अब आपको बताना है वैज्ञानिक, तो इनमें से आप देख लेंगे जो भी चयन होगा बताइए। उसके बाद thirty six, thirty seven sorry, एक तार्किक नीति के संदर्भ में निम्नलिखित को क्रमबद्ध करें। लक्ष्य उत्तर का ये तो वही हुआ। अब आपको बताना है कि तार्किक नीति बनानी हो तो आपको कौन सा उस कैसे कैसे क्रम में वो करेंगे वो आपको बताना है। सबसे पहले लक्ष्यों की प्राप्ति है तो नीति विकल्पों को चिन्हित करना, फिर नीति विकल्पों के लागत लागू लागत लाभों का विश्लेषण करना, सर्वाधिक सक्षम नीति विकल्प का चयन करना, लक्ष्यों की पहचान और स्तरीकरण करना। आपको सीक्वेंस में बताना है कि पहले क्या होगा उसके लास्ट में क्या होगा। नेक्स्ट है thirty eight, thirty eight friends आपको बताना है, इनमें मिलान करना है। Chester Barnard, models of man, Herbert Simon, दो human, the human of science, human side of enterprises. ये आपको बताना है कि कौन सा कैसे मैच करेगा, उसके हिसाब से कूट आपको बताना है। उसके बाद thirty nine friends, thirty nine है परंपरागत सिद्धांत, इसमें भी वही बताना है, आप देख लीजिएगा। परंपरागत सिद्धांत, व्यवहारवादी उगागम, उपागम, व्यवस्था उपागम और वैज्ञानिक प्रबंधन कौन किससे संबंधित है ये आपको देखना है। कूट देख लीजिए। उसके बाद फोर्टी, फोर्टी कहता है कि सूची वन का इसमें भी वही मिलान करना है, बताना है आपको कौन से राइटर और कौन से उन्होंने वो लिखा था। M P Follett, Herzberg, F W Riggs, S Maslow, the economic of public administration, dynamic enterprise administration, motivation and personality, the motivation to work. आपको बताना है कौन किसने बोल किया था। उसके बाद फोर्टी वन है, इसमें भी सूची बतानी है। स्वेच्छाकारी निर्णय निर्माण किससे संबंधित होता है, लोकतांत्रिक निर्णय निर्माण क्या होता है, तार्किक निर्णय निर्माण क्या होता है, परामर्शकारी निर्णय निर्माण क्या होता है। उसके बाद फ्रेंड्स फोर्टी टू, फोर्टी टू आप देखिए, फोर्टी टू में है, इसमें भी मिलान करना है। थ्योरी एक्स, थ्योरी वाई, कार्य संबंधन और कार्य विस्तारण आपको बताना है किससे संबंधित है और कूट का सही प्रयोग करना है।
उसके बाद आता है फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री है, इसमें भी सूची है R Black and J Martin. आपको बताना है कि इन्होंने कौन कौन सी थ्योरी किसने दी थी। फ्रेड फिडलर है, रॉबर्ट हाउस है, पी हार्ले और पी ब्लैक ब्लैकार्ड है। उसके बाद फोर्टी फोर है फ्रेंड्स, इसमें भी आपको बताना है, इसमें लोक सेवा के बारे में दिया है और आर्टिकल्स दिए हैं, आपको बताना है कौन सा आर्टिकल किसके लिए था, देख लीजिए। उसके बाद कूट बताना है आपको। फिर फोर्टी फाइव है, सेम वही कि कुछ टर्म्स दिए हैं, उसका एक्सप्लेनेशन दिया है, आपको बताना है कि कौन किससे है और उसका कूट बताना है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद लास्ट आता है फोर्टी सिक्स है। फोर्टी सिक्स में भी सेम काम वही दिया है, लोक लेखा समिति, अनुमान समिति, लोक उद्यम पर समिति, संयुक्त संसदीय समिति। आपको बताना है कि कौन सा किसके साथ मैच कर रहा है और आपको कूट बता देना है, ठीक है। उसके बाद फोर्टी सेवन टू फिफ्टी तक आपको ये पैराग्राफ पढ़ना है, पैराग्राफ के आधार पर आपको आंसर देना है। आप पैराग्राफ पढ़ लीजिए, थोड़ा सा ब्लर होगा, I can understand, पर आप थोड़ा देख लीजिएगा। अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन कीजिएगा, मैं इसको पढ़ के बता दूंगा। उसके बाद इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आप क्वेश्चंस को कर लीजिए। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद अब हम शुरू करते हैं। चलिए अब हम शुरू करते हैं इसका एक्सप्लेनेशन या आंसर। तो सबसे पहले है ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का आंसर है फ्रेंड्स ए। चूँकि एसर्शन कह रहा है कि प्रशासन में पारदर्शिता सुशासन की प्रमुख विशेषता है, ऑब्वियसली ये सही है। उसके बाद आरटीआई अधिनियम जो दो हज़ार पाँच लाया गया था वो भी पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए ही लाया गया था, तो ये दोनों सही हैं और वो एक दूसरे को एक्सप्लेन भी कर रहे हैं, तो इसका ए सही हो जाएगा। उसके बाद थर्टी, थर्टी देखिए फ्रेंड्स, थर्टी कह रहा है कि पंचायती राज संस्थान सेवेंटी थर्ड संशोधन होने के बाद भी प्रभावी नहीं हो पाया है, तो उसका तर्क इन्होंने दिया है राज्य सरकारों ने पंचायती राज संस्थानों को पर्याप्त शक्तियाँ, वित्त और कार्मिक प्रदान नहीं किए हैं। फ्रेंड्स ऐसे बहुत सारे रिपोर्ट आए हैं जिसमें ऐसा कहा गया है कि हाँ उन्होंने पूरी तरह से उन्हें स्वायत्तता नहीं प्रदान की हुई है, तो बिल्कुल इसका भी ए होगा, दोनों सही हैं और जो रीजन है वो एसोसिएशन की व्याख्या करता है। उसके बाद फ्रेंड्स आते हैं हम थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी।
देखिए सबसे बड़ी बात जो फोर्थ है, फोर्थ क्यों नहीं होगा? संसद राज्य की सहमति के बिना उसके सीमा क्षेत्र में परिवर्तन नहीं कर सकता, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि सीमा परिवर्तन करना संघ सूची में है या संघ का विषय होता है तो संसद साधारण विधेयक से भी उसमें पारित कर सकता है। हाँ, अगर किसी राज्य से संबंधित है तो उसके विधानसभा में वोटिंग कराने के लिए या उनका विचार जानने के लिए भेजा जाता भेजा जाता है, लेकिन ये बिल्कुल भी बाध्य नहीं होता कि प्रेसिडेंट उसे माने ही या संसद उसे माने ही। उसके बाद आते हैं थर्टी टू फ्रेंड्स, थर्टी टू में थर्टी टू का हो जाएगा सी, सॉरी थर्टी टू का सी होगा फ्रेंड्स। सबसे पहले वैज्ञानिक प्रबंध उपागम है, उसके बाद है आवश्यकताओं की क्रमिकता का विशेष क्रमिकता का सिद्धांत, उसके बाद आ जाता है आपका अप्रेरणा स्वास्थ्यदायी सिद्धांत, उसके बाद पारिस्थितिक उपागम। उसके बाद थर्टी थ्री, थर्टी थ्री का फ्रेंड्स देखते हैं, थर्टी थ्री का आंसर है बी। सबसे पहले आया था the principle of scientific management, उसके बाद आया था paper for the science of administration, उसके बाद आया था मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी, देन आया था public administration in the time of turbulence. Okay friends, I hope you understand. उसके बाद थर्टी फोर तो आपको पता ही है क्योंकि इसमें ऑलरेडी लिखा गया है। उसके बाद थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ए। सबसे पहले आया था टेक्सटाइल मिल एक्सपेरियन एक्सपेरिमेंट, उसके बाद एलिमिनेशन एक्सपेरिमेंट, उसके बाद आया था मॉस इंटरवीनिंग प्रोग्राम, उसके बाद आया था बैंक वायरिंग एक्सपीरियंस। एल एल्टन मायो के द्वारा किए गए ये सब प्रयोग थे। उसके बाद थर्टी सिक्स फ्रेंड्स, थर्टी सिक्स में आप देख लीजिए, थर्टी सिक्स का भी आंसर होगा बी। तो सबसे पहले सम, समस्या का चयन होता है, उसके बाद पीछे आप देख लीजिए, उसके बाद सामान्य सॉरी आंकड़ों का संग्रहण और विश्लेषण किया जाता है, उसके बाद सामान्यीकरण किया जाता है। उसके बाद friends thirty seven, thirty seven का भी बी होगा। सबसे पहले जब आप एक नीति, एक तार्किक नीति बनाने की बात करते हैं, आप एक पॉलिसी बनाते हैं, तो सबसे पहले आप लक्ष्यों की पहचान करते हैं और उसका स्तरीकरण करते हैं कि किस तरह का लक्ष्य है, उसे कैसे देखना है। उसके बाद लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो विकल्प हैं उन्हें आप चिन्हित करते हैं। विकल्प चिन्हित हो जाने के बाद लागत और लाभ का विश्लेषण करते हैं कि क्या लागत उसमें लगेगी और उससे होने वाला लाभ का रेशियो क्या होगा। उसके बाद थर्ड आ जाएगा जो सबसे सक्षम नीति होगी, उस विकल्प को आप चुनाव करेंगे। ओके फ्रेंड्स, ये इजी था, हो जाना चाहिए। उसके बाद थर्टी एट, थर्टी एट का जो आंसर है वो है सी। चेस्टर बर्नार्ड ने the function of the executive लिखा था। उसके बाद हर्बर्ट साइमन ने लिखा था मॉडल ऑफ मैन, आप ये कर सकते हैं। उसके बाद एम पी फॉलेट ने लिखा था क्रिएटिव एक्सपीरियंस, और बचा ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद थर्टी नाइन, देखिए अगर आपको एक भी पता होगा तो आराम से ये हो जाएगा। थर्टी नाइन का आंसर है सी। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, इसका सी आंसर है, आप इसको देख लीजिएगा। उसके बाद फोर्टी, फोर्टी का आंसर है ए। एम पी फॉलेट ने डायनेमिक एडमिनिस्ट्रेशन लिखा था। उसके बाद हैजबर्ग ने द मोटिवेशन टू वर्क लिखा था। उसके बाद एफ डब्ल्यू रिक्स, देखिए अगर आपको मैं फिर से फिर से बताया, एक दो अगर आपको पता है तो वो हो जाएगा। एफ डब्ल्यू रिक्स ने the ecology of public administration और एल मास ए मास्लो ने लिखा था मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी। उसके बाद फोर्टी वन हो जाता है, फोर्टी वन में आ जाता है, फोर्टी वन का आंसर है बी। तो आप यहाँ देख सकते हैं स्वेच्छाकारी निर्णय निर्माण का मतलब होता है थोड़े परामर्श के बाद निर्णय निर्माण करना। लोकतांत्रिक निर्णय निर्माण का मतलब क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। सहभागिता आधारित निर्णय निर्माण, देखिए अगर आपको लोकतांत्रिक निर्णय निर्माण पता है तो ये आपका आराम से हो जाता, क्योंकि बी का कोई और ए ऑप्शन नहीं है। तो अगर आपको एक दो पता है तो आप आसानी से कर जाएंगे इसे। उसके बाद फोर्टी टू, फोर्टी टू का आंसर है बी। थ्योरी, थ्योरी एक्स कहता है नियंत्रण और आदेश की परंपरागत अवधारणा पर आधारित होता है। थ्योरी वाई जो है वो व्यवहार कुशल, व्यवहार का एकीकरण प्रबंधन प्रक्रिया का कुंजी है, मतलब उसके बारे में वो बात करता है। उसके बाद कार्य संबंधन बात करता है स्वयं की, सॉरी लंबीकृत कार्यभार की मांग, उसके बाद कार्य विस्तारण। तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा। उसके बाद फोर्टी थ्री है ए, फोर्टी थ्री का आंसर है ए, आप इसमें देख लीजिए। उसके बाद आता है फोर्टी फाइव, सॉरी फोर्टी फोर, अनुच्छेद की बात की जा रही है तो फोर्टी फोर का है डी, फोर्टी फोर का डी आपका सही है, आप इसको एक बार देख लेना। ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव का है सी। पदच्युत का मतलब होता है किसी को सरकार के अधीन पुनर्नियुक्ति के अयोग्य घोषित करना। उसका निष्कासन का मतलब होता है एक सजा नहीं है और कोई कर्मचारी इसके विरुद्ध अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह के तहत संरक्षण का दबाव नहीं कर सकता। तो आप ये देख लेना, इसका आंसर है सी, सॉरी।
ए है, thirty, sorry, thirty, forty five का आंसर ए है, तो आप इसको देख लेना। No I am sorry, sorry इसका सी है, वही मैं सोच रहा था ये गलत कैसे हो रहा है। तो फ्रेंड्स ये तो आप प्लीज़ इसको देख लीजिएगा। उसके बाद 46 है सी। लोक लेखा समिति क्या करता है आपको पता है, ये सारी चीज़ें हो जाती, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद आपने ये जो पैसेज पढ़े थे, पैसेज के आधार पे जो आपको ने देखा था उसका 47, 47 का हो जाएगा आपका ए, उसके बाद 48 का ए, उसके बाद 49 का बी, उसके बाद 50 का A. Okay friends, I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। अब हम नेक्स्ट जो ले आएंगे उसमें भी सबको पता है कि पहले दो तीन सेगमेंट में पेपर होते थे, तो हम अब नेक्स्ट वो देखेंगे। I hope कि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो रही होगी। अगर कोई सुझाव, कमेंट या कुछ है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कर सकते हैं, देख सकते हैं। Thank you so much, keep watching.